नमस्कार, कैसे हैं आप? 370 को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर, मतलब artical370 की पुनः वापसी की कल्पना लेकर कांग्रेस अपने अनेक सिपाहियों को सुप्रीम कोर्ट के मैदान में उतार दी। सोनिया के मनमोहनी सरकार के पूर्व मानव संसाधन मंत्री, पूर्व कानून मंत्री, सुप्रीम कोर्ट में दिग्गज वकील kapilsibbal समेत दर्जन, डेढ़ दर्जन वकीलों को 370 के खिलाफ उतारा गया कि 370 की पुनः वापसी हो। लेकिन कांग्रेस ने कल्पना नहीं की होगी कि मोदी सरकार को जस्टिस चंद्रचूड़ के सामने में घुटने के बल लाने के इस जद्दोजहद में वो नेहरू को नग्न कर देगी। 370 पर सुप्रीम कोर्ट में हेयरिंग ने जवाहरलाल नेहरू का पूरा चरित्र हनन कर दिया है। सरकार यदि जो कुछ बोलती, यदि अमित शाह और मोदी कुछ बोलते तो लोग ये समझ ही नहीं पाते। सुप्रीम कोर्ट में तथ्यात्मक जिरह ने नेहरू का पूरा चरित्र हनन कर दिया, नेहरू को पूरा नग्न कर दिया सुप्रीम कोर्ट में कि नेहरू ने किस तरह से जम्मू कश्मीर को एकदम से पेंडुलम बना दिया, कश्मीरियों की तबाही तय कर दी और जिस राज्य को भारत में सबसे बेहतरीन तरीके से विलय हो जाना चाहिए था वो नेहरू के कुचरित्र के कारण बर्बाद हो। दरअसल solicitor general Tushar Mehta supreme court में जब जिरह करने लगे तो उन्होंने गोपाल शंकर आयंगर का की चर्चा की। गोपाल शंकर आयंगर नेहरू के परम भक्त थे और जवाहरलाल नेहरू ने उन्हें जम्मू कश्मीर में अपना दूत बनाकर रखा हुआ था। जब देशी राज्यों का विलय भारत में हो रहा था और जब सर, सरदार वल्लभ भाई पटेल जद्दोजहद कर रहे थे पांच सौ बासठ देशी रियासतों को भारत में मिलाने का, उसमें कई टेढ़ी खीर राज्य थे जिसमें हैदराबाद था, जूनागढ़ था, ये सबसे ज्यादा टफ थे। इन राज्यों का भारत में विलय नेहरू सरदार पटेल ने वो भी कर डाला। कश्मीर उससे बड़ी समस्या नहीं थी, लेकिन इसको सिर्फ नेहरू ने अपने कब्जे में लिखा ले लिया। ये बात सुप्रीम कोर्ट में तुषार मेहता ने कही। सॉलिसिटर जनरल ने सिलसिलेवार ब्यौरा जब दिया तो खोल करके रख दिया कि सरदार पटेल इसके खिलाफ थे कि नेहरू कश्मीर को अपने पास रखें, लेकिन नेहरू गोपाल शंकर आयंगर को अपना दूत बनाकर कश्मीर पर खुद निर्णय लेना चाहते थे।
उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत विभाजन हुआ और कई देशी रियासत अपना फैसला नहीं कर पाए थे, उसमें कश्मीर भी एक था। उस कश्मीर के राजा थे महाराजा हरि सिंह। हरि सिंह अपनी जिद पर थे कि वो अलग राज्य, अलग राष्ट्र रहेंगे, अलग देश रहेंगे, उनका अलग झंडा होगा, वो अलग देश होंगे। लेकिन जब पाकिस्तान के ने एकाएक कश्मीर पर हमला कर दिया तो राजा हरि सिंह सीधे भारत के प्रधानमंत्री के शरण में आए। ये कहानी तो सब जानते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जो बात तुषार मेहता ने बताई वो चौंकाने वाली थी। तुषार मेहता ने कहा कि जो ही हरि सिंह ने लिखित में यह दिया कि हम भारत में मिलना चाहते हैं, भारतीय सेना ने कश्मीर को अपने कब्जे में ले लिया। यूं कहें कि कश्मीर को मदद की हरि सिंह, चूंकि राजा हिंदू थे, संख्या बहुसंख्य मुसलमानों की थी और नेहरू इसीलिए मुस्लिम तुष्टीकरण करना चाह रहे थे। तब जब इस देश का विभाजन हिंदू और मुस्लिम के नाम पर हुआ था। सुप्रीम कोर्ट में पेश तथ्यात्मक रिपोर्ट के मुताबिक सरदार पटेल के हवाले से तुषार मेहता भारत के सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि 370 सिर्फ और सिर्फ नेहरू की देन है। तुषार मेहता आगे जाते जा कहे कि जब नेहरू कभी नहीं चाहते थे कि कश्मीर की समस्या का समाधान हो, जब भारतीय सेना कश्मीर पर अपना कब्जा धीरे धीरे पाकिस्तानी कवालियों को, पाकिस्तानी सेना को भगाती चली गई, उसी बीच में नेहरू के पास जिन्ना का प्रस्ताव आया और वो जिन्ना ने उन्हें लाहौर बुला लिया। नेहरू जाने को तैयार थे, लेकिन सरदार पटेल ने उन्हें जाने नहीं दिया और कहा कि वो हमलावर है, उसने हमला किया है, हम हमलावर नहीं हैं, इसीलिए उसे हमारे पास आना चाहिए। क्योंकि सरदार पटेल को लगता था कि यदि नेहरू लाहौर चले गए तो पूरा कश्मीर भारत गंवा देगा। इसीलिए सरदार ने अपनी जिद ठान ली और नेहरू को लाहौर जाने नहीं दिया। जिन्ना की जिद थी कि लाहौर पहुंचे नेहरू और वहां समझौता उनके पक्ष में हो। इस बीच नेहरू संयुक्त राष्ट्र संघ चले गए माउंटेन बेटन की सलाह पर, और उसके बाद कश्मीर की समस्या वहां रह गई जहां से कश्मीर को निकाला नहीं जा सका। सॉलिसिटर जनरल ने एक से एक बात कही कि सुप्रीम 370 के कारण ये नेहरू की देन है और 370 पूरी तरह से नेहरू की कपोल कल्पना थी, नेहरू के गोपाल शंकर आयंगर की कल्पना थी और गोपाल शंकर आयंगर ने ही यह प्रस्ताव रखा, फिर 370 तय हुआ। देश में इतने सारे रियासत थे जिसका फैसला उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले, जिनका अलग अलग अपना अपना संविधान था, अपना कानून था, अपना झंडा था, उन सब राज्यों पर में किसी में 370 जैसी कानून लागू नहीं हुए, सिर्फ कश्मीर में यह नेहरू की नीति के कारण हुआ।
सरदार पटेल लगातार नेहरू पर हमलावर होते रहे। ये तमाम जिरह सुप्रीम कोर्ट में होती रही। उस सुप्रीम कोर्ट में जब नेहरू की बात आई तो कूद करके 10 घंटे बहस के बाद भी पूर्ति ना कर पाए kapilsibbal मैदान में आए और सिब्बल ने कहा, बिल्कुल आप तो ऐसा माहौल बना रहे हैं मानो सब समस्याओं का जड़ सिर्फ जवाहरलाल नेहरू हैं। तुषार मेहता ने कहा, हम इसे राजनीतिक रंग नहीं देना चाहते, लेकिन सच यही है। तब सुप्रीम कोर्ट चौंक गया जब यह पाया कि 370 के कारण जम्मू कश्मीर की जनता का जो, जो फंडामेंटल राइट है, जो मौलिक अधिकार है, वो जम्मू कश्मीर की जनता को भी नहीं है, और उससे बड़ी बात, देश की दूसरे जनता को जम्मू कश्मीर में न जमीन खरीदने का अधिकार है, न जम्मू कश्मीर में वो सरकारी नौकरी कर सकता। जम्मू कश्मीर के विश्वविद्यालय में शेष भारत के लोग पढ़ भी नहीं सकते, वो हार्वर्ड कैम्ब्रिज में पढ़ सकते, लेकिन जम्मू कश्मीर में नहीं। दलितों के लिए वहां सरकारी नौकरी है सिर्फ स्वीपर बनने के लिए, वो प्रमोट होकर के या कोई दूसरी सरकारी नौकरी नहीं कर सकता। इतना बड़ा फंडामेंटल राइट का हनन नेहरू ने 370 लागू करके करवाया। इस बात को सुन सुप्रीम कोर्ट चौंक गया और justice, chief justice of, of India justice Chandrachud इस पे चौंके और इन्होंने कहा ये 35 ए तो पूरी तरह से फंडामेंटल राइट का उल्लंघन है। तुषार मेहता ने फिर अपना तीर छोड़ा और कहा, माय लॉर्ड, ये सब नेहरू की देन है। तो सोचिए, जिस व्यक्ति को इस देश का नीति निर्माता बनाया गया, हमें बचपन से पढ़ाया गया कि नेहरू भारत के आधुनिक निर्माता हैं, आधुनिक भारत के निर्माता हैं, आधुनिक भारत में कल पुर्जे लाने वाले नेहरू हैं, उस नेहरू का चरित्र सुप्रीम कोर्ट में 370 के कारण खुलता चला गया। आज भी सिर्फ कश्मीर ही एक समस्या है, देश के बाकी रियासतों की कोई समस्या नहीं रही। यदि सरदार पटेल के पास कश्मीर मुद्दा होता तो उसका भी समाधान होता। जिस व्यक्ति ने देश के पांच सौ बासठ देशी रियासतों का समस्या का समाधान कर दिया, उसके लिए कश्मीर कितनी बड़ी समस्या थी। आज कश्मीर हमारे लिए इसीलिए समस्या है, पाकिस्तान और चीन उसे नोच खाना चाहता है, क्योंकि नेहरू की ये कमजोर और मूर्खतापूर्ण विदेश नीति थी। कई बार लगता है कि 370 का मामला सुप्रीम कोर्ट में क्यों जाना चाहिए, संसद प्रमुख है, सुप्रीम कोर्ट क्यों? लेकिन फिर ये लगता है कि सुप्रीम कोर्ट में 370 जाकर के दरअसल इस मा-, पूरे मामले ने जवाहरलाल नेहरू का पूरा चरित्र नग्न कर दिया है, उनका पूरा नकाब उतार दिया है कि भारत के प्रधानमंत्री रहते हुए भी नेहरू ने भारत का अहित क्यों साधा। आज 370 खत्म है, जम्मू कश्मीर देश के दूसरे राज्यों की तरह वहां अमन चैन है, देश के दूसरे राज्य के लोग वहां जमीन खरीद पा रहे हैं, वहां नौकरी सरकारी कर पा रहे हैं। जम्मू कश्मीर में पर्यटन उद्योग पे बड़े पैमाने पर फैल रहा है, जो आतंकवाद की भेंट चढ़ रहा था। आज आतंकवाद कमोबेश वहां से खत्म हो चुका है। तीन परिवार का जो वर्चस्व था वो खत्म हो चुका है, वो सब के सब मनी लॉन्ड्रिंग के शिकार हो चुके हुए हैं। फारूक अब्दुल्ला और उसके कुनबे की महत्ता देने के लिए नेहरू ने उससे रिश्तेदारी निभाने के लिए क्या कुछ नहीं किया। यदि 370 खत्म नहीं होता, यदि 370 को चैलेंज सुप्रीम कोर्ट में नहीं किया जाता तो नेहरू का ये चरित्र चित्रण नहीं हो पाता, देश को असली इतिहास जानने का अवसर नहीं मिल पाता। तो आपको समझ में आया होगा कि 370 पर सुप्रीम कोर्ट में जीरा का भले ही आपको पीड़ादायक लगा हो, लेकिन जब से 370 सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है तब से नेहरू का असली चरित्र सामने आया है। भारत अपना असली इतिहास जान पाया है और ये जान पाया कैसे असली नायकों को खलनायक बनाया गया। सरदार पटेल जैसे नेताओं को खलनायक बना दिया गया, देश में उनकी उपलब्धियों को गौण कर दिया गया और नेहरू की लकीर बड़ी कर दी गई। इसीलिए जब तीन मूर्ति भवन जो नेहरू प्रधानमंत्री का सरकारी निवास था उसे नेहरू मेमोरियल बना दिया गया और उसे जब प्रधानमंत्री मेमोरियल बनाया गया तो ये भी पीड़ा कांग्रेस को होती है। दरअसल इस देश में नेहरू के अलावा किसी की कोई महत्ता दी नहीं गई। गांधी को भगवान बना करके नेहरू की लकीर लगातार बड़ी करना ही इस देश का चरित्र बना दिया गया। आज नेहरू का सच जानकर देश भौचक है कि आज नेहरू के इस मूर्खतापूर्ण फैसले के कारण कश्मीर समस्या हमेशा के लिए समस्या बन रह गई। और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट में भारत सरकार के सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि आधा से ज्यादा कश्मीर आज भी पाकिस्तान और चीन के हिस्से में इसीलिए चला गया क्योंकि ये नेहरू की बदनीयती थी। सुप्रीम कोर्ट में 370 का मामला जाना निश्चित रूप से इतिहास के उस सच का सामना है जिससे अब तक हमें अवगत नहीं कराया गया था। ये वीडियो विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, और यदि आप हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो हमारा मनोबल बढ़ता है, हमारी टीम का उत्साह वर्धन होता है। तो हमारी टीम हमारे चैनल का उत्साह वर्धन कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।